Hello friends, warm welcome to my channel. दोस्तों वीडियो में हम बात करने वाले हैं ORIENT GREEN POWER LIMITED इसके राइट्स शेयर के बारे में। सो, दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक मैं पुराना इसका हिस्ट्री ज़रूर दिखाऊंगा। सो, ये मैंने चित्तौड़गढ़ के वेबसाइट में मैंने ओपन किया हुआ है, आप देख सकते हो ORIENT GREEN POWER RIGHTS ISSUE 2023। तो इसका मतलब ये है दोस्तों 2023 में इस कंपनी ने राइट्स इशू लेके आया था। ये बहुत अनकॉमन है, बैक टू बैक कंपनी लेके आ रही है। तो 2023 में अगर आपको याद होगा, अगर आपने पार्टिसिपेट किया है तो 220 करोड़ के आसपास कंपनी का टारगेट था आ, उठा रिकवर करने का, 230 करोड़ मार्केट से उठाने का, एंड उसके लिए nineteen is to sixty two का रेशियो दिया हुआ था एंड 10 रुपये के भाव पे शेयर मिला था। ठीक है, उस टाइम पे 16-17 रुपये के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा था। आज के डेट पे ये शेयर 21 रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है एंड उसी तरह से सेम वैल्यू पे कंपनी राइट्स इशू लेके आई है, जहाँ पे पिछले बार 230 करोड़ कंपनी का टारगेट था, इस बार का कंपनी का टारगेट है 250 करोड़। ऑब्वियसली शेयर का प्राइस बढ़ा है, उस हिसाब से जो कंपनी को पैसा मिलने वाला है if you participate in rights 250 crore वहाँ पे मिल रहा है। रेशियो भी बेहतर हुआ है, पिछले बार था nineteen is to sixty two, इस बार का जो रेशियो है आप देख सकते हो ten is to fifty one. So एक तरह से आप मान के चलिए वन इज टू फाइव का रेशियो है। तो अगर आपके पास रिकॉर्ड डेट से पहले मान लीजिए 100 शेयर्स रखे हुए थे तो you will be getting 20 shares to buy today. So 20 share का आप राइट्स ले सकते हो। राइट से आपको फ़ायदा क्या है कि अगर आपके पास थोड़ा महंगा लिया हुआ है शेयर, आप सस्ते भाव पे ले सकते हो। एग्जिस्टिंग पोजीशन जो भी आपका है आप उसको एवरेज कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे 21 रुपये के भाव पे शेयर चल रहा है एंड जो राइट्स आपको दे, कंपनी दे रही है that is at 13 rupees per share. तो आप देख सकते हो यहाँ पे 40% तक का आपको मुनाफा मिलेगा अगर आप एलिजिबल हो एंड आपको यहाँ पे एलोकेशन होता है। अभी यहाँ पे सिंपल चीज़ हम दो तीन देखेंगे, डिस्कस करेंगे कि क्या-क्या डेट्स आपको ध्यान में रखना है, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगर आपने आज लॉग इन किया है, आपको राइट्स अलग से अगर आप अपने जो भी आपका पोर्टफोलियो है आप वहाँ देखेंगे तो वहाँ पे आपको एक ऑलरेडी ओरिएंट ग्रीन या फिर ग्रीन आर वन इस नाम का एक, आपको एक शेयर नज़र आ रहा होगा। तो that is actually the rights entitlement that you have got. अब लोग बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं कि राइट्स इशू जो एंटाइटलमेंट है उसको और बहुत ज़्यादा बाई कर लेते हैं, लेकिन दोस्तों आपको एक चीज़ समझना पड़ेगा, कीप दिस इन माइंड, जो राइट्स एंटाइटलमेंट होता है that is something option for you to actually pay the extra amount and then get the full shares. वो फुल शेयर नहीं है, अगर आप उसको नहीं कुछ करते हैं तो वो जो इशू क्लोजिंग विंडो है उसके बाद ये लैप्स कर जाएगा, तो उसका कोई वैल्यू नहीं बचेगा। तो अगर आप उसको में पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं तो आपको ये मेक श्योर करना है कि वो आर ई के जो भी शेयर्स आपको मिले हैं एक्स्ट्रा उसको आप ऑनलाइन भेज दें।
अभी मैं एक पीपीटी में लेके जाऊंगा आपको, वहाँ पे डेट्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो आप देख सकते हो रिकॉर्ड डेट था थर्टीन अगस्त। इसका मतलब जो लोग भी थर्टीन अगस्त से पहले शेयर होल्ड करके बैठे हैं, आज उनको ग्रीन आर ई नाम का कोई एक शेयर आपको आपके डीमैट अकाउंट में दिख रहा होगा, which is in the ratio of one is to five, जो भी आपका होल्डिंग है। राइट्स एंटाइटलमेंट, इसका जो विंडो ओपन है आज विंडो ओपन हो गया है। यहाँ पे यूजुअली दो हफ्ता होता है, लेकिन इस बार मैं देख रहा हूँ इस कंपनी ने तीन हफ्ते का टाइम दिया, which is a long time. Renunciation क्या है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। यहाँ डेट ब्लैंक है क्योंकि सर्कुलर में नहीं था, लेकिन approximately fifty percent of the duration is renunciation window. तो यहाँ पे अगर सत्ताईस से तेरह हम देखें तो लगभग लगभग छः सात तारीख जो है मिडिल ऑफ uh, इसका जो सितंबर थर्टीन से लेके अगस्त ट्वेंटी सेवन ये जो विंडो है उसके मिडिल में, सो पाँच से छः तारीख आप इसको टारगेट कर सकते हो। उससे पहले आपको निकाल देना अगर आप एग्जीक्यूट नहीं कर रहे हो तो। उसके बाद एलोकेशन होगा नाइनटीन सितंबर को, क्रेडिट हो जाएगा ट्वेंटी फोर्थ एंड ट्रेडिंग होगा ट्वेंटी सेवन सितंबर से। ट्रेडिंग का मतलब ये है कि आपका जो एग्जिस्टिंग होल्डिंग है उस पर ये शेयर्स ऐड हो जाएंगे एंड आपका करंट एक्सपीरियंस, जो भी आपका करंट एक्सपोजर है, जो भी आपका होल्डिंग है, उसके साथ में वो पोजीशन एवरेज हो जाएगा। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में बेझिझक लिख के पूछिएगा। आपको पता है कि चैनल का यूएसपी ही ये है कि मैं आपके सारे कमेंट पढ़ता हूँ, कमेंट के रिप्लाई भी करता हूँ, तो कोशिश करूँगा जो भी डाउट्स है उसको दूर करूँ। तो यहाँ सर्कुलर देखने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको सीधे पीपीटी में लेके चलता हूँ। सो दोस्तों ये मैं ग्रीन आर ई वन आप देख सकते हो, यही बेसिकली इस नाम का आपको शेयर्स नज़र आ रहा होगा आज आपके डीमैट अकाउंट में। अगर आ रहा है तो इसी पे आपको एक्शन लेना है। ऑब्वियसली बाईस का शेयर आपको तेरह में मिल रहा है तो फोर्टी परसेंट डिस्काउंट है, इस बारे में तो मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। अभी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो हम देखेंगे। सबसे पहले दोस्तों अगर आपके पास ऑलरेडी शेयर रखे हुए थे थर्टीन अगस्त से पहले, तो ये आर ई वाले शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में आ गए एंड वो आपको लगभग लगभग छः रुपये के आसपास ट्रेड होता हुआ दिखेगा। ये छः रुपये के पीछे का क्या लॉजिक है अगर आप देखो तो आइडियली जो शेयर प्राइस है उसका जो डिफरेंशियल अमाउंट होता है वो राइट का प्राइस होता है। तो एक तरह से आप अगर देखो तेरह रुपये के भाव पे कंपनी आपको राइट्स दे रही है and current market price is twenty one point four seven. तो आप अगर ट्वेंटी वन पॉइंट फोर सेवन को तेरह से माइनस करेंगे तो आप देखिए एट पॉइंट फोर सेवन निकल के आ रहा है। तो प्राइस करेक्शन थोड़ा बहुत कैलकुलेशन होता है, तो इसके आसपास ही आपका राइट्स का वैल्यू होता है। तो यहाँ पे राइट्स का वैल्यू भी आपको सात रुपये के आसपास मिल रहा है। तो अगर आपको अप्लाई नहीं करना, आपको लग रहा है मैंने ऑलरेडी ग्रीन पावर में बहुत पैसे लगा रखे हैं, मेरे को और एक्स्ट्रा इन्वेस्ट नहीं करना है, तो ये जो छः साढ़े छः रुपये के भाव पे आपको जो भी दिख रहा है आप उसको सेल ऑफ कर दीजिए, वो पैसा आपका क्रेडिट हो जाएगा। तो that is a profit that you can make, that is a first category. आप शेयर होल्डर हो, आपको बिना कुछ किए आर ई शेयर्स मिल गए, आपको रखने नहीं है, आप उसको सेल करके प्रॉफिट बुक कर लो। जो दूसरा कैटेगरी है, आपको लग रहा है कि नहीं मेरा काफ़ी महंगा लिया हुआ है, थोड़ा सा मेरे को एवरेज करना चाहिए, तो उसके लिए आपको क्या करना है जो दोस्तों, इसका जो लास्ट डेट है which is थर्टीन सितंबर। थर्टीन सितंबर तक आपको इसको रखना है। आपको आर ई वाले शेयर्स को टच नहीं करना है, इसको बेचना नहीं है, कुछ नहीं करना है, इसको जस्ट ऐसे ही रखना है। एंड पैरेलली आपको अपने Net banking एसबा अकाउंट में जाना है, जैसे आपने पहले राइट्स अगर अप्लाई किया हो, Net banking से जाके ये थर्टीन रुपीज़ आपको पे करना है पर शेयर, तो वो शेयर आपके डीमैट अकाउंट में आफ्टर जो जो उसका लिस्टिंग डेट है आपके डीमैट अकाउंट में ऐड हो जाएगा। तीसरा कैटेगरी है दोस्तों, यहाँ सबसे ज़्यादा रिस्क होता है। यहाँ लोग ये सोचते हैं कि एक बार मैं आर ई के शेयर ले लूँ तो मैं पूरा शेयर होल्डर बन जाऊँगा एंड मैं आर ई के शेयर्स होल्ड करके रख दूँगा। तो यहाँ लोग बहुत ज़्यादा गलती करते हैं। जो आर ई के शेयर्स होते हैं दोस्तों वो नॉन रिफंडेबल होते हैं। मैं बार बार बोल रहा हूँ, वो नॉन रिफंडेबल होते हैं। इसका मतलब क्या है, ये जो विंडो यहाँ पे बताया गया थर्टीन सितंबर, थर्टीन सितंबर को जब ये इशू क्लोज होगा उसके बाद ये शेयर्स आपको अपने डीमैट अकाउंट में दिखेंगे भी नहीं। एंड जो रिनाउंसिएशन का विंडो है, जो कि रिनाउंसिएशन का डेट है, जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था, renunciation is sixth of September. So six September आपका लास्ट डेट होगा। अगर आपको नहीं कुछ अप्लाई करना है, आप ये प्रॉफिट बुक करना चाह रहे हो, फर्स्ट कैटेगरी में हो, तो सिक्स सितंबर से पहले आपको बेच देने हैं। सिक्स सितंबर के बाद ये आर ई का कोई वैल्यू नहीं रहेगा। अगर आप आर ई बाई कर लेते हो अभी तो आपको मैंडेटरीली Net banking में जाके तेरह रुपये पर शेयर पे करके अप्लाई करके इसको कन्वर्ट करवाना पड़ेगा। अगर दोनों में से कुछ भी आप नहीं करते हो तो जस्ट आर ई अगर बाई करके बैठे हो तो that is going to be a complete loss for you. तो अगर आपको अप्लाई नहीं करना है तो इससे दूर रहिए, अगर अप्लाई करना है तो तभी जाके आप आर ई के शेयर्स बाई करिए। अभी इसके अलावा आपको जानना है कैसे Net banking से अप्लाई करते हैं, तो यहाँ पे दोस्तों ये आप देख सकते हो, आप जाके सर्च करिए एसबा Net banking और मेरे चैनल का नाम KuberPedia लिख के आप सर्च करिए, आपको डेफिनेटली ये वीडियो मिल जाएगा। मैंने ऑलमोस्ट राइट्स पे ढेरों सारे वीडियोस बनाए हैं। अगर मैं आपको चैनल पे लेके चलूँ, आप देख सकते हो ORIENT GREEN POWER का जब लास्ट ईयर इशू आया था, मैंने इस पर कितने सारे वीडियो बनाए थे। दो हज़ार, दो हज़ार तेईस में आप देख सकते हो अगस्त twenty one, twenty eight, September twelve and November fifth continuously मैंने इतने सारे वीडियोस बनाए थे। काफ़ी काफ़ी लोगों ने देखा भी था। आप देख सकते हो जो आरी वाला वीडियो मैंने बनाया था उसको सत्ताईस हज़ार लोगों ने देखा है। तो which is which clearly says that इस कंपनी में काफ़ी लोगों का इंटरेस्ट है, लोग इसमें चाहते हैं कि इन्वेस्ट करें या फिर इनके बारे में क्वेरीज हो। तो आप इस वीडियो से अगर कुछ भी आपको फ़ायदा मिला है तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें, क्योंकि बहुत लोग होंगे जो इससे थोड़ा दूर नॉलेज रखते होंगे एंड एग्जीक्यूट करने के बाद में वीडियो देखते हैं। तो पहले वीडियो देखिए, उसके बाद एग्जीक्यूट करिए। कोई भी क्वेरीज हो बेझिझक पूछिए, मैं जल्द से जल्द रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। उम्मीद करूँगा आपको कोई क्वेरी रहेगा नहीं, क्योंकि आप अगर चैनल के कंटेंट में जाके आप प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहाँ पे आपको एक राइट्स इशू नाम का प्लेलिस्ट दिखेगा। आप देख सकते हो 90 वीडियोस है उसमें, इसमें इतने सारे वीडियोस है, आपको और कहीं कुछ रिसर्च करने की ज़रूरत नहीं है। ढेरों वीडियोस आपको मिल जाएंगे जहाँ पे मैंने 2021 से लेके आज तक मैंने इतने सारे यहाँ पे वीडियो बना के रखे हुए हैं। तो आपको अगर कुछ भी डाउट है आप पुराने वीडियोस को भी जाके चेक कर सकते हो। आप देख सकते हो कितना सारा यहाँ पे आपको वीडियो मिल जाएगा। लेटेस्ट 2024 में भी मैंने इतने सारे Tata Consumer, India Bulls, Sobha, IIFL, Hindustan Construction, South Indian Bank, कितने सारे मैंने बनाए। तो आप जाके बेझिझक इसको चेक करिए। फिर भी कोई क्वेरीज है आप पूछिए, मैं कोशिश करूँगा सारे सवालों के जवाब दूँ एंड जल्द से जल्द आपका जो भी डाउट है उसको दूर करूँ। वीडियो में बनाने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। Twitter पे मुझे ज़रूर फॉलो करिए, मैं Twitter पे बहुत ज़्यादा एक्टिव हूँ, मैं उस पर टिप्स ट्रिक्स शेयर्स जो भी मैं बाई कर रहा हूँ वहाँ पे शेयर करता रहता हूँ, उससे आपको फ़ायदा भी मिल सकता है। वीडियो बनाने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। अगर चैनल को Subscribe नहीं किया है तो क्योंकि जब मैं ये मेहनत कर रहा हूँ उसको सपोर्ट करने के लिए चैनल को बिल्कुल Subscribe करके चले। Thank you so much.